हमारे देश के जवान सेना के हों या सुरक्षा बल, चाहे या बात करें हम जम्मू कश्मीर पुलिस के, एक एक जवान हमारे लिए बेशकीमती है। ये वो जवान है जब वो सरहदों पर खड़े होते हैं, हम अपने घरों में चैन और बेफिक्री की नींद सोते हैं। इसी के चलते जिस तरह से अगर बात करें पुंछ की, तो किस तरह से आतंकियों ने अपने कायराना हरकत को अंजाम दिया, जिसके चलते हमारे पांच वीर जवान वीर गति को प्राप्त हुए। आज इस समय कोर्ट में यहाँ पर उन्हें श्रद्धांजलि दी गई और इस समय अमित गुप्ता जी हैं, वाइस प्रेसिडेंट हैं बार एसोसिएशन जम्मू के, जानने का प्रयास करेंगे। सर, आए दिन इस तरह की घटनाएं होती हैं, हमारे जवान जो हैं देश की रक्षा के लिए, देश के लोगों के लिए, सुरक्षा के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं, उन्हें निशाना बनाया जा रहा है, आखिर कमियां कहाँ हैं सर?
सबसे पहले तो मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ मैम, ये बहुत एक दुखद घटना है जिसमें पूरा देश पूरा इन्वॉल्व है। हमारा एक एक जवान जो है वो हमारी रक्षा करता है पूरे भारत की। वो अपने माता पिता को छोड़कर, अपना घर परिवार छोड़कर, अपने गांव को छोड़कर, अपने बच्चों को छोड़कर सरहद पर डटा है ताकि हम लोग यहाँ पे चैन की नींद सो सकें। ये मैं आपके माध्यम से हमारी भारत सरकार को फिर आग्रह करता हूँ, बहुत मिलिटेंसी में कमी आई है, लेकिन जो पाकिस्तान है वो अपने मंसूबों से बाज नहीं आ रहा। हमारी आर्मी को पूरे हाथ खोल दिए देने चाहिए, पूरे ऑर्डर्स मिल जाने चाहिए पीछे से कि जितने जो चंद ये हमारे जो यहाँ पे मिलिटेंट बचे हैं, जो राक्षस बचे हैं, उनका सफाया कर दिया जाए। आप देखिए, ये पाकिस्तान जो स्पॉन्सर terrorism है वो तो पूरी दुनिया में वो एक सामने आ चुका है, लेकिन ये घटनाएं इस कारण घट, अब दोबारा घट रही हैं, वो अपनी प्रेजेंस शो करना चाहता है। तो मुझे, हमें विश्वास है जो हमारे सैनिक वीर जवान हमारे डटे हैं हमारी बॉर्डरों पे और हमारे देश की रक्षा के लिए प्रण लिया है, वो उनको नस्ते नाबूद चंद समय में ही कर देंगे।
जी, वो ने, अमित जी, वो नेता जो इस अभी भी हमारी सेना पर टिप्पणियां कर रहे हैं, जिस तरह से डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला की बात करें, उन्होंने कहा कि सेना जो है मासूम लोगों को, वहाँ पे स्थानीय लोगों को हरास करती है और साथ ही साथ ये सेना की खुद की गलती जो इतनी बड़ी घटना हुई, आप इस पर क्या करेंगे? कहीं ना कहीं ऐसे नेताओं के ऐसे बयानबाजी से क्या लगता है सेना का मनोबल और ये सवाल उठाना उनका मनोबल टूटता नहीं है सेना का?
ये बड़ी दुखद बात है। मैं आपके माध्यम से मैं से ये कहना चाहता हूँ कि इस मौके पर ये बात करनी ही नहीं चाहिए। जो हमारे फारूक अब्दुल्ला साहब हैं, उनकी सुरक्षा भी सेना और हमारे जो केंद्रीय सुरक्षा बल के जवानों ने ली है। अब देखिए उनकी सुरक्षा में कौन लोग तैनात हैं। अब उनको बोलिए आप अकेले बिना सुरक्षा के जाइए, फिर आप देखिए आप कितने सर्वाइव करते हैं। तो ये बात इस समय नहीं कहनी चाहिए। हमें अपने जवानों के साथ खड़े होना है और पूरा देश एकजुट होकर उनके साथ खड़ा है। हमारे वीर जवान जो हैं वो हमारी जायदाद है, हमारी एसेट है। और पूरा देश आप देखिए अभी रोया है। पांच लोग जो श्रद्धांजलि हम लोग आज देखे, सभी लोगों की आंखें नम हैं और पूरा भारत उनके साथ खड़ा है। ये बातें शोभा नहीं देती हैं इस समय, और उनको भी उनके लोगों से खड़ा होने चाहिए, ना कि इन चीजों पर कोई भी पॉलिटिक्स करनी चाहिए।
जी, धन्यवाद अमित जी हमारे साथ जुड़ने के लिए। आपने देखा किस कदर यहाँ पे आज हर एक व्यक्ति देशभक्त की बात करें, देश, देश पूरे देश की बात करें, जम्मू कश्मीर की जनता की बात करें, जब भी हमारा एक भी जवान वीर गति को प्राप्त होता तो पूरे देश की आंखें नम होती हैं, क्योंकि यही वीर जवान, हमारी यही सुरक्षा बल, हमारी यही सिक्योरिटी फोर्सेस, हमारी यही पुलिस जब यानी कि सरहदों पर सीना ताने खड़े रहते, आतंकवाद के सामने सीना ताने खड़े रहते, तभी हम अपने घरों में चैन और बेफिक्री की नींद सोते हैं। तो इस ऐसे नेता जो इस तरह की टिप्पणियां कर देते हैं, कहीं ना कहीं बहुत बड़ा सवालिया निशान खड़ा करते हैं। वही Amit Gupta जी ने कहा कि शायद डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला भूल चुके हैं कि ये वही सुरक्षा बल हैं, ये वही हमारे जवान हैं, जबकि आप कश्मीर घाटी में आतंकवाद पीक पर था तो इन्हीं की सुरक्षा के कारण आप सुरक्षित इधर से उधर घूमते थे। तो शायद आज डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला इस चीज़ को भूल चुके हैं। सेना पर सवाल उठना, बल्कि आप पूरी देश पर सवाल उठा रहे हैं, आपको जवाब देना होगा। अपने कमेंट में सुझाव हमें जरूर दीजिए, इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।